अस्सलाम वालेकुम Waheed Jadoon. हुकूमत और करप्ट माफिया, इनके दरमियान की जंग, और फिर उसके बाद जो पॉलिटिकल पार्टी हैं कुछ, आ, क्योंकि उसमें ज़्यादातर जो लोग इन्वॉल्व हैं वो करप्ट माफिया के साथ हैं, और जिसकी वजह से पाकिस्तान में महंगाई है और बहुत सारे प्रॉब्लम हैं। और क्योंकि प्रॉब्लम यह है कि पिछले सत्तर साल में किसी ने उन लोगों पे हाथ नहीं डाला, इसलिए कोई भी उनके खिलाफ हाथ डालने की बात करता है तो क्या होता है, वो हुकूमत गिरा देते हैं, हुकूमत चलने ही नहीं देते, या इस किस्म के हालात पैदा कर देते हैं कि आर्मी टेक ओवर कर लेती है, और इसी वजह से मुल्क जो है वो डेवलप नहीं कर सकता। अभी ये हो रहा है। अब दूसरी तरफ जो अवाम है वो क्या होता है कि वो उम्मीद की नज़र से देख रही होती है हुकूमत के, हुकूमत कोई ऐसे इकदामात करेगी जिसकी वजह से लोगों की ज़िंदगी में आसानी आएगी। लेकिन हर वक्त न्यूज़ के अंदर यही होता है कि जी ये हो रहा है, वो हो रहा है, फलाना हो रहा है, और हुकूमत जो है करप्ट माफिया को पकड़ रही है, करप्शन को ख़त्म कर रही है, ये कर रही है, लेकिन असल मुद्दा महंगाई, लोगों की ज़िंदगी में आसानी है, इसको कैसे हल किया जाए। कर्जे पे कर्जे लिए जा रहे हैं। जो पहली हुकूमतें थी उन्होंने तो कर्जे लिए, अब तो ये हुकूमत भी चलने के लिए कर्जा ले रही है। अभी तक मुल्क अपने पाँव पे खड़ा नहीं हो सका। तमाम रिसोर्सेज, तमाम मिनरल इनके होने के बावजूद पाकिस्तान अपना खर्चा खुद पूरा नहीं कर पा रहा, और ऐसा लीडर भी आज तक हमें नहीं मिला कि जो हमें आके एम्पावर्ड करे, और जो थोड़ा बहुत एम्पावर्ड करने की कोशिश करता है उसकी तो टांगें खींच देते हैं। हमने किसी भी प्राइम मिनिस्टर को पांच साल तक एक कुर्सी पे बैठ के मुस्तकिल काम नहीं करने दिया। हम ये नहीं कहते कि एक प्राइम मिनिस्टर है वो तीन तीन दफा आए और जनाब रूल करे, एक दफा आए लेकिन वो सर्व करे। फिर ये होता है कि हुकूमत का हमेशा पाकिस्तान अवाम के सामने एक एक्सक्यूज होता है कि आज से सत्तर साल पहले जो चीज़ें हो रही थी हम उनको फिक्स कर रहे हैं, अभी हमें काम नहीं करने दिया जा रहा। These are the these are the excuses and to be honest मेरा ख्याल है these are not acceptable. Now is the time, पूरी दुनिया है सुपरसोनिक है, ग्लोबलाइजेशन हो चुकी है, चीज़ें कॉम्पैक्ट हो गई हैं, तमाम इंफॉर्मेशन दुनिया में बराबरी से स्प्रेड कर चुकी है, लोग एजुकेट हो चुके हैं। उसके बावजूद अगर ये चीज़ें नहीं हो रही then something is wrong wrong in a government. Second, bureaucrats वो तो शुरू से अपनी मोनोपोली रखते हैं। आपके जस्टिस डिपार्टमेंट जो है, अदलिया जो है, वो पॉलिटिक्स के अंदर हिस्सा लेती है, अपने मामला तो हल नहीं करती, जो केसेस के अंबार पड़े हुए हैं। फिर मुल्क का जो आईन है, आम आदमी के लिए बहुत सारे सब्ज़ बाग हैं, लेकिन एंड ऑफ the day अगर आपको उसको थरोली आप उसका जायजा लें तो एंड ऑफ the day उसकी जो बेनिफिशियल है वही एलीट क्लास है, वही ब्यूरोक्रेट, वही फ्यूडल लॉर्ड, वही वही लोग इसके बेनिफिशियल है। आम आदमी तो बस खूबसूरत कहानियां सुनता है जिसके पास अपने ख्वाब होते हैं और ये कहानियां होती हैं, इसके अलावा उनके पास कुछ नहीं होता। लोग पूरी दुनिया में जाना चाहते हैं, काम करना चाहते हैं, अपने लोग अपने मुल्क में लोगों को बुलाना चाहते हैं, लेकिन ऐसा भी सिलसिला सारा बंद हो गया। टूरिज्म के लिए कोई काम ही नहीं हो रहा। लोग डरते हैं हमारे मुल्क के अंदर आते हुए, क्योंकि इस तरह की हवा क्रिएट कर दी गई है कि जी ये हो रहा है फ्लो, क्योंकि हम दूसरों की जंग के अंदर हिस्सा लेते रहे, इस वजह से लोग हमें समझते हैं कि हम ट्रबल मेकर हैं। अब रिवेंज पॉलिटिक्स उसके अलावा हो रही होती है कि जिसमें सूखी के साथ गीली भी जल रही होती है। जो गवर्नमेंट में होते हैं बाद में वो जनाब अदालतों में फिर रहे होते हैं। उनमें जिन्होंने जेन्युइन करप्शन की है उनको तो आप उड़ा के रखते हैं, उनको उड़ाए मत, मतलब उनको जेलों के अंदर होना चाहिए ताकि वो एग्जाम्पल हो, एग्जाम्पल हो, चाहे उन्होंने दस साल पहले की थी, आज की थी या कल करेंगे। और ये करप्शन आप बड़ों के ऊपर फेंक रहे हैं, वो तो आप फेंकें, उन वो तो कर रहे हैं, लेकिन जो छोटी सतह पे, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी है, चाहे वो अदलिया है, चाहे वो आर्म फोर्सेस हैं, चाहे सिविल सर्विस के लोग हैं, इसके अंदर जहां पे भी किसी भी जगह पे करप्शन होती है उसको बिल्कुल टॉलरेट ना किया जाए। और अब ये टाइम है, अब मसला ये है कि आम आदमी कहता है जी इनकलाब आए, लटका दिया जाए, मार दिया जाए। क्या अपने लोगों को आप लटकाएंगे, मारेंगे? कोई सिविलाइज तरीका नहीं है कि हम इन लोगों को फिक्स कर सकें। कैसे फिक्स करेंगे? क्योंकि इनको आदत पड़ चुकी है, इनकी औलादें जो हैं वो इस वक्त उसको एंजॉय कर रही हैं। <clears throat> एक चीज कहने की है, कर तो ये देते हैं करप्शन, बड़े बड़े महल्लात बना लेते हैं, बड़ी बड़ी लग्जरियस चीजें इनके पास आ जाती हैं, लेकिन एंड ऑफ the day इनका अंजाम क्या होता है? Everyone has to go one day when खुदा आपको बुलाएगा, फिर क्या करेंगे?
आप क्या समझते हैं कि जब कोई आदमी इनके नेग्लिजेंस की वजह से ज़िंदगी की बाजी हार जाता है, या उसके घर में भूख होती है, या वो तकलीफ में गर्मी के अंदर तड़पता है, तो क्या इसके लिए वो अकाउंटेबल नहीं होंगे? यस, कोई भी इंसान जब किसी को तकलीफ देता है वो एक ना एक दिन अकाउंटेबल ज़रूर होता है। बड़े बड़े सबक पढ़ने से, बड़ी बड़ी दुआएं करने से, जनाब घर के अंदर एक जनाब कुरान खानी कराने से चीज़ें नहीं बनती। अपना अंदर साफ करें, आप वाकई वो काम करें जो अल्लाह ने कहे हैं, जो हमारे नबी पाक ने फरमाए हैं। अगर आप कुरान के मुताबिक नहीं चलेंगे, सुन्नत के मुताबिक नहीं चलेंगे, अखलाकियात के मुताबिक नहीं चलेंगे, तो this thing is not going to work. जो मेहनती हैं, अपनी ज़िंदगी में आसानी लाना चाहते हैं, आप देखें उनके लिए कितनी मुश्किल आते हैं। छोटी छोटी चीज़ों के लिए ये जो दफातर हैं आपको चक्कर लगवाते हैं और हर वो रास्ता, हर वो हरबा इस्तेमाल करते हैं, कहीं ना कहीं वो आपकी जेब से पैसे निकालें। Do you think this is fair? No, this is not fair. Corona virus आया, उसकी वजह से पूरी दुनिया के अंदर, पूरी दुनिया की इकोनॉमी ख़राब हुई, हमारे मुल्क की ज़्यादा ख़राब हुई। हमारे आज तकरीबन पचास लाख लोग हैं वो बेरोज़गार हैं। समझ ही नहीं आती कि उनका घर का खर्चा कैसे चलेगा। ब्यूरोक्रेसी अपनी तनख्वाहें ले रही है मज़े में, वडेरे हर वो चीज़ जहाँ से उनको अपॉर्चुनिटी मिलती है, जहाँ से वो चाहे वो ज़ख़ीरा अंदोज़ी करें या बड़े बड़े ठेकों के अंदर अपने इंसेंटिव रखें, उसके बाद वो तो बेनिफिशियल हो जाते हैं, वो इंजॉय करते हैं। लेकिन आम आदमी का क्या होता है? चाहे कराची की बस्तियों में देखें, चाहे रावलपिंडी के मुज़ाफ़ात के अंदर देखें, चाहे हर शहर पाकिस्तान का, वहां पे जो गरीब तबका है उसके साथ तो क्या हो रहा है। पुरानी बातों का रोना क्या रोना, हमें तो आपका रोना है। सुबह से सिर्फ कंप्लेन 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 और सिर्फ कंप्लेन होती है। कोई इन चीज़ों के लिए काम नहीं कर रहा, ना ब्यूरोक्रेसी काम कर रही है, ना अफसरशाही काम कर रही है, ना हुकूमत काम कर रही है, नहीं कर रहे हैं ये लोग। सिर्फ अपनी हुकूमत बचाने के चक्कर में, ज़्यादा सीटें लेने के चक्कर में, और जनाब किस तरीके, ये क्या है यार?
कितनी तकलीफ देंगे, कितनी अजियत देंगे अपने लोगों को? क्या ये हमारा घर है? क्या जिस घर के अंदर लड़ाई होती है, जिसके घर के अंदर इखलाक नहीं होता, इखलास नहीं होता, वो घर कभी ग्रो नहीं करते। उन घर, उन घरों के अंदर कभी सुकून नहीं आता, वो घर कभी बड़े नहीं बनते, उनके अंदर क्वालिटी ऑफ लाइफ इम्प्रूव नहीं होता। इसीलिए किसी भी घर को चलाने के लिए सबसे पहली चीज होती है कि उसके अंदर अमन हो, पीस हो, लोगों के लिए आसानियां हो और एक दूसरे की मन मनाओ। ये ना हो कि कि जनाब मैं उसकी बात नहीं मानूंगा, इसको क्यों सरबराह बना दिया। नहीं, इदारों को गवर्नमेंट के नीचे होना चाहिए, बनस्बत के इदारे जो हैं वो गवर्नमेंट को डिक्टेट कर रहे हैं। This is the high time. If you are not going to learn this, believe me, nobody is going to help you. And मेरा ख्याल है कि अब लोगों को उठ के बात करनी चाहिए, गवर्नमेंट से भी बात करनी चाहिए, अपोजिशन से भी बात करनी चाहिए। ठीक है जी, हम गवर्नमेंट को उतार देते हैं, ये इस्तीफे दे देते हैं, what next? आप लोग जिनको तीन तीन दफा गवर्नमेंट मिली और उन्होंने कुछ नहीं किया। कराची के अंदर हर कोई कहता है ये हमारा कराची, हमारा कराची, हमारा कराची। आज कराची का हाल ये देखें, कराची के अंदर मेरा तेरा है, गंदगी के अंबार हैं, बिजनेसेस का खाना खराब है, अनप्लान्ड कंस्ट्रक्शन है। पंजाब के अंदर फार्मिंग लैंड को आप लोगों ने जनाब हाउसिंग प्रोजेक्ट बनाना शुरू कर दिया। So this thing is not going to work like this. I think हर आदमी को मुखलिस होना पड़ेगा, अपनी नीयत को साफ करना पड़ेगा। हर वो चीज जो गलत हो रही है, चाहे आपका बच्चा कर रहा है, चाहे आपका आपके खानदान का फर्द कर रहा है, उसको रोका जाए। By hook and crook you have to stop this. हमारे यहाँ क्या होता है कि एक साहब है, उन्होंने चोरी कर ली, धोखा कर लिया, उसको पकड़ के थाने ले गए, तो पता चला जी कि जो एस एच ओ साहब हैं वो भी उसी बरादरी के हैं, ये भी उसी के बरादरी में है, उसको जनाब फेवर मिल गया। नहीं जी, ओ जी बस गलती हो गई है, बस छोड़े, मिट्टी पाए, आइंदा नहीं करेगा, उसको छोड़ दिया जाता है, कोई सजा नहीं होती। और जिसको छोड़ा जाता है वो दोबारा आके वही हरकतें करता है। कौमी पहचान के लिए इंडिविजुअली जो भी आदमी किसी किस्म की करप्शन, ज्यादती या कोई ऐसी चीज करता है जिसके अंदर मुआशरे में बिगाड़ आता है, I think he is accountable and he has to suffer, he has to go in a correction center and either he is going to go in a jail. हमारे यहाँ पाकिस्तान आर्मी के बारे में कोई बात नहीं करता। एक गरीब आदमी है, बेचारा काम करता है, एक बिजनेसमैन है, पूरी जिंदगी बिजनेसमैन करता है, एंड ऑफ the day हजारों एकड़ के हिसाब से जमीन दे दी जाती है।
कोई वो नहीं है। हाँ जी, वो पाकिस्तान को सर्व कर रहे हैं। Of course they are serving Pakistan, they are Pakistan की वो पाकिस्तान की हिफाजत कर रहे हैं। हम उनकी हमारा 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 ये फ़र्ज़ बनता है कि हम उनका ख्याल करें, लेकिन वो अपनी लिमिट को एक्सीड मत करें, क्योंकि जब वो अपनी लिमिट को एक्सीड करेंगे तो then that mean कि वो आम पब्लिक के अंदर, अपने पाकिस्तान की अवाम के अंदर डिसरिस्पेक्टेड हो जाएंगे। We don't want our army has to be a disrespected because the Pakistan army, one of the best army, and we don't want to say was and that is. ये किस लिए होगा? जब हमारे ऑफिसर ठीक होंगे, हमारी कमांडिंग जो एस्टेब्लिशमेंट है वो सही होगी, सही फैसले करेगी, डिसिप्लिन रखेगी। मेरा ख्याल है कि एहतसाब हर जगह पे होना चाहिए, चेक एंड बैलेंस हर जगह पे होना चाहिए। ये नहीं है कि अठारहवें ग्रेड से लेकर ऊपर बाईसवें ग्रेड तक वो बंदा जो मर्जी करे, वो हमको जाके नंबरिंग की गेम बताए कि ये यूं नहीं हो सकता, ये यूं नहीं हो सकता, आइन ये कहता है, वो कहता है। नहीं, इसका मतलब है कि एक आम आदमी है बेचारे को, मतलब he is a simple man, उसको सीधी सीधी चीजें पता हैं, उसको नंबरों के चक्कर में आप उलझा के चीजों को कॉम्प्लिकेट बनाते हैं। जिंदगी को आसान करें। छोटे छोटे मुल्क कहाँ से कहाँ पहुंच गए हैं और आज हम उसी लड़ाइयों के अंदर हैं। हमारी असम्बलियों के अंदर जिस तरह गाली गलौज होती है, जिस तरीके से ये कैरेक्टर हैं, चाहे वो गवर्नमेंट के हैं या अपोजिशन के हैं, जिस तरह की लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं, हमारी बहन बेटियां बच्चे वो लैंग्वेज सुन नहीं सकते, शर्म का मुकाम है। Anyway, this is, uh, <laughs> I'm, man, I feel bad, man. I feel bad because, you know, this is our country and we love our country and we want Pakistan के अंदर हमारा हमारा पाकिस्तान ग्रो करे यार, हमारा पाकिस्तान डिलाइट हो यार, हमारे पाकिस्तान के अंदर लोगों के लिए आसानियां हो यार, हम एग्जाम्पल बने दुनिया के लिए। If we are not going to do that, we are going to suffer more, man. Anyway, God bless you. अल्लाह ताला हमारे पाकिस्तान की हिफाजत करे, आ, हमारे पाकिस्तान का निज़ाम अच्छा हो, हमारे जो ये लीडर हैं अल्लाह ताला इनको अक्ल दे, अल्लाह ताला इनको हिदायत दे, सीधे रास्ते पे चले, आम लोगों के लिए आसानियां पैदा करे। अल्लाह जी हमें सही रास्ते पे रखे। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह हाफिज़।